तो आज बनाते हैं जिसे आप स्टोर करके महीने वर तक आप इसे रह सकते हैं और शाम की चाह के साथ एंजॉय कर सकते हैं तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो अम्ये ले लिए इसका बजन करीब-करीब 100 ग्राम के करीब होगा इन अम्या को पहले चिलका उतार लेते हैं तो अच्छी आमी काटी इसको दाल देते हैं मिकसर घाल में पर एक अरिमकाल नमक और अदा चमबत मैंने लैल मिर्ची पाउडर में एड़ कर लेते हैं हम डालेंगे अहें धोड़ी से सिस्क्राइब है ही इन का फ्लेवर अच्छी अच्छे pół कलर सित असक्यों नावच और फॉट्वोड फ़र Steak पानी जादा मैं दालेंगे टो पानी ज्यादा हो जाएगा पानी व Light पानी पूरी फ्लेवर के सेफ बीडाल चाहिए आप देख सकते हैं जोटे चोटे चोटे टुकड़ें वह उपर रहाएंगे पानी पूरी फ्लेवर के सेफ बीडाल चुकी है आप उसे भी चेक करें रैस्पी बहुत ही अच्छी है बहुत ही अच्छी प्लेवर के बनकर तयार होती है इस तरह से मैंने चान कर तयार कर लिया और इसको हम निकाल कर अलग रख लेंगे और यह प्रेंट इस नाश्टे को ब इनको ग्रेट कर लेते हैं स्वाच कि अधर तो मीडियम साइज के आजय को अइसको मैंने ग्रेट कर लिया है छोटे वाले वarrows से ग्रेटर के और अब लिए मैंने यहाँ पर एक अटॉरी बबैसन को अमें च्छान कर लेना है यह बिसन को डाल लेते हैं एक परात में और ऊ अलुए अपने आलू एड कर लेते हैं हम एक चम्मस ओयल जिस्सके की जो हम यह रेश्पी बना रहे हैं इस मारी कर्षपा बने राट एप तैयारो एक चम्मस में और डाल दिया है और अब डिरे जो हमने कच्छी आयम की फ्यूरी बनाई थी इसको हमें दीरे डालना आ और इसको अपने बेशन को हमें अच्छी तरह से लिखते जाना है हमारा सेफ बनाने का डो तयार हो गया है और आज हम कच्छी के सेफ तयार कर रहे हैं और उसकी लिए लिए मैंने सेफ मेकर अब इस मशीन को थोड़ा सा अंडर से ग्रीस कर लेते हैं इंट में नय्वाणीं चदाथोगें, इसा पिभमें तोब नमबर वादी है रिल्षा, और अपनी मशीद दूब नंबर 1 जाली के ग्रीज़ा लेंगे लुपाजर अचातना साफ से बिजमा के बाज़ारें निकले हैं कि अपने डो को हम मशीन में डालते हैं इस तरह से जो मशीन का जो हमारा इपायट होता है उपर गुमाने वाला इसको आतक लियाना है और इसको अब हमें इसके लिट को लगा देना है करके विए जन लोगों के पास सेव बना सकते हैं तो इसके लिए पर नमक देटिए को आप नमकीन नमकी दूपप्राइब खिंद के लिए तोटा से त्याद कर लिया और इसको फोड़ासा गृस कर लेंगे और यह थोड़ासा पैटर पर आपको भरके लिखाती हूं इस तरह स पहले थेली में बढ़कर तयाद कर लिया और इसमें अपनी जरुवत के साब से हम भोल करेंगे छोटे बड़े आपको मोटे कैसे भी सेव बनाने हो उसके साब से भोल कर लीजिए और इसमें आपको बना रही हूं तो सर्सों की तेल को पहले इसकी जो एक अजीब सा फ्लेवर निकलना जरूरी होता है तो थोड़े से नमक को पानी में गोल कर आप इसमें तेल में डाग दीजिए उससे क्या होता है इसका जो तीखा पन होता है सट्चों की तेल का वह निकल जाता है तो फ्रेंट्स अब इससे भी हम बनाना शुरू करते हैं प्रेंट्स अमने पॉलेथेन से बनाया देशे बेसिक चिक हैं इसको हम निकाल देते हैं और आपकाना शुरू करते हैं इस तरह से गुमाते हुए हमें पूरे तेल में इनको सेव को छोड़ना है और फ्रेंट्स यह बहुत ही डिलीशेस बनकर तयार होता है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत पसंद आने वाले हैं अब फ्रेंट्स यह सिख चुके हैं इनको एक जारे में ले लेते हैं बुम चचंशी हैं और इसी तरह से हम अपने दूसरे सेव भी बना कर तयार कर लेंगे यह बनाएं ने भूर बनकर दिखाती हूं कितने खसता क्रिप्स बनकर तयार हुए यह देखिए और फ्रेंट्स यह देखिए इतने भुरबुरे सेफ बनकर तयार हुआ है जो कि हमने इसमें आलूम लाया है और थोड़ा सा इसमें मौयन भी एड़ करा है तो यह बहुत है आप महीनेवर तक स्टोर करके रख सकते हैं ती टाइम इसनेक है यह बहुत ही बढ़िया इसनेक है आप इसे बना कर देखिए और प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताये करिए कि आपको यह हमारी रेस्पी कैसे लग रही है और आप हमारे चैनल पर क्या और रेस्पी देखना चाहते हैं प्लीज कमेंट जरूर करें थैंक्यू पर वाचिंग